दुकान में घुस पत्नी को गोली मार भागा पति, हत्या करने के तीन घंटे बाद घटना का पता चला। फलोदी में नागौर रोड स्थित कपड़े की दुकान में घुसकर पति महीराम विश्नोई ने पत्नी अनामिका विश्नोई की गोली मारकर हत्या कर दी। इससे पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। दुकान में काफी देर तक सन्नाटा होने से पड़ोसी दुकानदार को संदेह हुआ। उसने दुकान में झांका तो अनामिका कुर्सी पर नजर आई। काफी देर तक वह एक ही अवस्था में कुर्सी पर दिखी तो उसे अनहोनी की आशंका होने लगी। वह दुकान में गए तो महिला के सीने में गोली लगे होने व खून से लथपथ नजर आई। उसने आसपास के लोगों को भी सूचना दी। अनामिका के पिता तेजाराम मौके पर पहुंचे और गंभीर हालात में पुत्री को फलोदी के जिला अस्पताल में ले गए, जहां पर उन्हें डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। पुलिस वारदात स्थल पर पहुंची और जांच की। सीसीटीवी कैमरों में मृतका का पति महीराम गोली मारते हुए नजर आ गया। पुलिस उसे पकड़ने के लिए संभावित ठिकानों पर छापे मारे, लेकिन वह पकड़ा नहीं जा सका। वहीं शव मोर्चरी में रखवाया गया है। फलोदी थानाधिकारी भंवर सिंह जाखड़ ने बताया कि अनामिका व महीराम की करीब 12-13 साल पहले शादी हुई थी। उनके 12 वर्षीय व 9 वर्षीय दो बेटे हैं। लंबे समय से अनामिका का पति व ससुराल से मनमुटाव चल रहा था। इसी के चलते पति व ससुराल वालों से वह अलग खारा गांव में पिता के साथ रहती थी। दोनों के बीच कोर्ट में भी विवाद चल रहा है। आरोपी पति महीराम मेडिकल शॉप चलाता है। वहीं बीकानेर के बज्जू थाना अंतर्गत नगरासर गांव का रहने वाला है। शादी के समय पत्नी अनामिका के संग जीने मरने और पत्नी को हमेशा खुश रखने का वादा करने वाले पति महीराम ने रिश्तों में दरार आने के बाद न केवल वादा भूल गया बल्कि पत्नी की हत्या कर दी। साथ ही अपने बच्चों के सिर से मां का साया भी छीन लिया। गुस्से में हुई इस वारदात ने एक नहीं बल्कि दो परिवारों को हमेशा के लिए कभी ना भुलाया जाने वाला दर्द दे दिया। लाड प्यार से पली बढ़ी अनामिका की इस तरह से मौत हो जाएगी, ये माता पिता ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। जिसके साथ अपनी बेटी की शादी हो रही है वही उसकी हत्या कर देगा।